Hello my dear artists and art lovers, let us discuss today about a difference between poster and painting. जब हम poster बनाते हैं और जब हम painting बनाते हैं, दोनों ही situation पे हम अपने feelings को express कर रहे होते हैं. बट, poster और painting में difference होते हैं, ये ज़ानना बहुत ज़रूरी है. जब भी हम painting बनाते हैं, हम अपने feelings को only images के थुरू express करते हैं. हम उसमें कुछ भी draw कर सकते हैं, कुछ भी image create कर सकते हैं, कुछ भी lines कर सकते हैं, और सारे जो हमारे message को दूसरों तक पहुचाने के सारे medium, सिर्फ हमारा painting, वो image होता है. वहाँ पे हम कुछ भी लिखे ये expect नहीं किया जाता. But, whenever we are creating a poster, especially student life में जब हम poster making competition में participate करते हो, तो एक traditional criteria होता है कि हमें poster इसी तरह से बनाना है, तो उसके according, poster में हम अपने messages को express करने के लिए, image के साथ-साथ, अपनी painting, drawing और pictures के साथ-साथ, return messages भी उसमें डालते हैं. Suppose, अगर हमें polio drops पे एक poster बनाना है, तो हम अपने कोई भी slogan उसमें polio मुक्त भारत के लिए लिखेंगे, या फिर कुछ भी उसमें related, हमें जो है टिका करन्ट से related कोई शूचना देनी हो. अगर हम covid vaccine पे poster बनाते हैं, तो covid vaccine को लेने के फाइदे, नुकसान और उसके क्या हो सकता है, लेना क्यों जरूरी है, यह सारे messages को written रूप में उसमें दे, यह expect करता है एक poster. जबकि instead of this, if we are going to make a painting, that time, not at all written messages is allowed. आपको जो भी अपने feelings को, जो भी अपनी बात को बतानी है, जो भी आप अपने message देना चाहते हो दूसरों को, वो सिर्फ और सिर्फ आप painting, image, drawing इसी के थूरू दे सकते हो. तो यह main difference होता है poster और painting का. अब हम बात करते हैं थोड़े से uses of painting and poster का, तो भी थोड़ा सा यह topic ज़्यादा clear हो जाएगा. suppose अगर हम जो poster की use क्या होते है, advertising world में होते है, चाहे वो government के लिए use कर रहा हो, या कोई private sector use कर रहा हो, बट वो poster लोगों को attract करता है और अपनी बात को बताता है, एक general message के through, जो कि सिर्फ उस बात को बताए तो फिर वो नहीं समझेंगे लोग, लेकिन जब हम उसमें किसी image के through, image के साथ में बताए हुई बात, जो है लोगों को ज़्यादा track करेगी, क्योंकि जो visual चीज़े को ज़्यादा track करती है, उसके बाद हम अपने messages को देंगे, तो वो ज़्यादा लोगों तक पहुँचेगा, इसी purpose से posters बनवाई जाती है, किसी particular prescribed topic पे poster तैयार करें, ठीक उसी तरह से painting, painting में individuality होती है, suppose painting में artist की अपनी पहचान उसके थुरू दिखाते हैं, उनके अपने अंदर की feelings काफी हद तक आप कह सकते हो, इसमें एक needsy feelings होती है painting में, जो आप सोच रहे हो, आपको कोई client painting बनाने के लिए एक particular topic दे सकता है, लेक क्या सोच रहे हो, उसको आपको feelings को express करना है, तो सिर्फ images के थुरू, लेकिन इसको भी जो है, कई बार हम अपने message को अच्छे से लोगों तक पहुँचे, इसलिए सिर्फ images के थुरू भी हम बहुत से message, society को उनकी progress के लिए, उनकी बहतरी के लिए artist देते हैं, जैसे अगर हम save girl child पे कुछ attractive painting बनाते हैं, जिसमें हम बिना एक word use किये भी दिखा सकते हैं, कि girls को education कितना important है, या girls को save करना life में कितना important है, but if we are going to make a poster, the written messages is must, आपको ये expect किया जाता है, एक poster, typical तोर पे ये expect करता है, कि आप उसमें written messages, slogan या कुछ एक बाते लिखे बताओगे, और आपके written messages और images ऐसे mix हो जाए, ऐसे merge हो जाए, और इतने attractive लगे, वो भी expect ही जाती, तो whenever you are going to make a poster, first of all, don't forget कि आप एक artist हो, तो आपकी पहली duty है, obviously उसमें जो भी आप painting या जो भी आप image बनाएंगे, it should be attractive, but mind में जरूर रखना, इसके उपर हमें कुछ बाते लिखनी भी है, तो उसी तरह से आप अपने poster की layout तैयार करोगे mind में, और अगर आप painting बना रहे हो, तो आपको written messages लिखना तो है नहीं, तो आपको जो भी बाते करनी है, वो आपको painting के through ही express करना है, इन दोनों बातों का, इन सारी बातों का आप ध्यान रखोगे, बड़ी randomly फटाफट बोलते हुए मैंने बनाए है, I hope की काफी बाते आपको समझ में आ गई होगी, अगर प्लान करके बनाती तो साइड आप जल्दी से इतना वीडियो में बना भी नहीं पाती, तो by all मिलते हैं अगली बार किसी अगली टॉपिक के random discussion में, Thank you.